मैं लोगों को, देश के लोगों को आगाह करना चाहता हूं, मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे, मोदी जी अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं।
हेलो दोस्तों, अरविंद केजरीवाल केंद्र की भाजपा सरकार पर खूब बरसे। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं के संबंध में कई बड़े दावे भी किए। जी हां दोस्तों, दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने आज एक बड़ा राजनीतिक दावा किया है। केजरीवाल ने दावा किया कि नरेंद्र मोदी ने तय कर लिया है कि अगले साल 17 सितंबर को अमित शाह को पीएम बनाएंगे। उन्होंने कहा कि भाजपा और पीएम मोदी इस चुनाव में अमित शाह के लिए वोट मांग रहे हैं। वहीं आगे ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में अरविंद केजरीवाल ने कहा, आज मैं लखनऊ में यूपी के वोटर्स से गुजारिश करने आया हूं कि वे इंडिया गठबंधन को वोट करें। मैं यहां चार मुद्दों पर बात करना चाहता हूं। पहला, इस चुनाव में पीएम मोदी अमित शाह को पीएम बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं। दूसरा, अगर बीजेपी सत्ता में आई तो सीएम योगी आदित्यनाथ को दो से तीन महीने के अंदर उनके पद से हटा दिया जाएंगे। तीसरा, वे संविधान बदलने जा रहे हैं और एससी एसटी का आरक्षण हटाने वाले हैं। और चौथा, चार जून को इंडिया गठबंधन सत्ता में आ रहा है। दोस्तों, पूरी बात यह है कि दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने अमित शाह को पीएम बनाने के अलावा लोकसभा चुनाव जीतने के दो महीने बाद ही योगी आदित्यनाथ को सीएम पद से हटाए जाने का दावा किया है। उन्होंने कहा है कि इन लोगों भाजपा ने शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा राजे को हटा दिया, इन लोगों ने योगी को हटाने का मन बना लिया है। केजरीवाल ने कहा है कि भाजपा के किसी भी नेता ने योगी आदित्यनाथ को हटाए जाने वाले बयान पर प्रतिक्रिया नहीं दी है। किसी भी नेता ने योगी आदित्यनाथ पर कुछ नहीं कहा है, जिससे यह साफ है कि उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाएगा। वैसे दोस्तों, इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।